Uttarakhand में Police constable आयु सीमा छूट को लेकर लेटेस्ट अपडेट आ चुका है। आप सभी को बता दें कि उत्तराखंड में 2000 Police constable पदों पर vacancy निकाली गई है। इसमें आप सभी ऑनलाइन आवेदन 8 नवंबर 2024 से कर सकते हैं। वहीं ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 29 नवंबर 2024 तक रखी गई है। वहीं बात करेंगे आयु सीमा में छूट न मिली तो करेंगे सीएम आवास कूच। आप सभी के लिए महत्वपूर्ण अपडेट की पुलिस विभाग की आयु सीमा में छूट के लिए बेरोजगारों ने गांधी पार्क पर दिया धरना। राज्य स्थापना दिवस पर कूच की चेतावनी। आप सभी के लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण अपडेट है, जहाँ उत्तराखंड में Police constable पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसमें पाँच वर्ष की यहाँ पर छूट इन सभी युवाओं के तरफ से मांग की गई है। वहीं आप सभी को बता दें कि जो 9 नवंबर को उत्तराखंड स्थापना दिवस मनाया जा रहा है, उससे पहले अगर 8 तारीख तक इन सभी की मांग अगर पूर्ण नहीं की गई तो आयु सीमा में छूट नहीं की गई तो इन सभी बेरोजगार युवाओं ने कहा कि सीएम आवास का कूच करेंगे और गांधी पार्क पे की मांग को लेकर, आयु सीमा की मांग को लेकर प्रदर्शन करते जो बेरोजगार संघ का के सदस्य हैं उन्होंने चेतावनी दे दी है। वहीं डीजीपी अभिनव कुमार की बातचीत में अक्टूबर को संघ के पदाधिकारियों से हुई है। उन्होंने आश्वासन दिया कि पुलिस भर्ती में आयु सीमा में छूट को लेकर सरकार काम कर रही है। 30 अक्टूबर को इसकी इनकी जो डीजीपी हैं अभिनव कुमार, उनकी बातचीत हुई है और आप सभी की आयु सीमा को लेकर 8 तारीख तक अगर इस पर कोई बड़ा फैसला नहीं लेती तो इस पर इन सभी बेरोजगार युवाओं ने कहा कि वह आंदोलन करेंगे और उनकी मांग 8 सालों में पहली बार पुलिस जो भर्ती का अवसर आया है उत्तर प्रदेश की तर्ज पर उत्तराखंड में Police constable bharti में भी आयु सीमा की में छूट मिलनी चाहिए। तो आप सभी की इस विषय पर क्या राय रहे, कमेंट बॉक्स पे अपनी राय जरूर दें। इसी तरह की नई लेटेस्ट vacancy से जुड़ी नई जानकारी प्राप्त करने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।